किसी महिला के शरीर का पूरा का पूरा दायां हिस्सा भारी होना, वहीं किसी महिला के शरीर का कंप्लीट बायां हिस्सा जो है उसमें भारीपन। हे गाइज, आखिर इसका क्या मतलब है? जो बातें ओल्ड वाइफ्स ने बताई हैं मुझ में सच हुई है, क्योंकि मुझे मेरे शरीर के सबसे ज़्यादा जो है वो लेफ्ट साइड में भारीपन रही। तो चलिए डिटेल जानते हैं ऐसा क्यों होता है, किस वे में, और कुछ ऐसे लक्षण भी आज रिवील होंगे जो अब तक आपको किसी ने नहीं बताए हैं। और इस चैनल के माध्यम से मैं जिन चीज़ों को सबसे ज़्यादा हाईलाइट करूँगी जिससे आप भी घर बैठे अंदाज़ा लगा सकती हैं और ओल्ड वाइफ्स वाली जो बातें हैं वो आप में भी सच हो जाएंगी। डिटेल जानने के लिए लास्ट तक वॉच कीजिएगा गाइज। मैं आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए इस चैनल पे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को, वीडियो को भी आप लाइक कर दीजिए। यहाँ पे बात करते हैं इस पॉइंट के ऊपर कि आखिर pregnancy के अंदर ये जो भारीपन होती है इसे डिटेल में जानते हैं। दो साइड कंसीडर करेंगे, एक लेफ्ट साइड एक राइट साइड। चलिए लेफ्ट साइड के ऊपर हम बातें करते हैं। सबसे पहले जो लक्षण मुझ में हुआ, एक महिला को पेट के लेफ्ट वाले हिस्से में दर्द रहना, लेफ्ट हाथों में भी, लेफ्ट पेट में, लेफ्ट पैरों में भी और लेफ्ट थाइज में भी एक कह सकते हैं कि तन जाना, नसें, इस वे में अगर ये सारी चीज़ें आपको लेफ्ट साइड में हो रही है। कुछ महिलाएं ऐसा एडमिट करती हैं कि उनको pregnancy के अंदर पेट के राइट साइड में दर्द और भारीपन है और पैर भी राइट साइड का, हाथ भी राइट साइड का, ये चीज़ें भी होती है किसी किसी में। तो आखिर इसका क्या कनेक्शन है इस वे में होना। और यहाँ तक कि अगर कुछ ऐसी बातें बताई जाए तो ओल्ड वाइफ्स की जो बातें होती हैं उसका कोई भी वैज्ञानिक आधार नहीं होता है, जैसा कि आप सब पहले से ही जानते हैं। लेकिन किसी में सच होती है, किसी में नहीं होती है। देखिएगा, इस सिक्के के दो ही पहलू हैं, हेड या टेल। तो ऑलरेडी गेस 50% आपका लग चुका है, आप कुछ भी बोलोगे वही चीज़ें हैं। लेकिन चलिए थोड़े से साइंटिफिक रीजन, कुछ फैक्ट की बातें कर लेते हैं, अच्छा होगा आपका ये चीज़ भी जानना। pregnancy के दौरान बच्चे की पोजीशन अगर आपके शरीर में लेफ्ट साइड में है तो बच्चा लेफ्ट साइड ज़्यादा रहता है पेट में, और लेफ्ट हाथों में भी, पैरों में भी, पेट में भी भारीपन होगी। वहीं बच्चे का झुकाव अगर राइट साइड है तो राइट हाथों में, पैरों में, राइट पेट में होगी भारीपन सबसे ज़्यादा। तो ये चीज़ें क्लियर हुई। अब आप कैसे पता चलोगे, पता करोगे कि आपका बच्चा लेफ्ट में है कि राइट में है? बहुत आसान सी बात है, आप अपने हबी से पूछिए कि आप कौन से करवट में सबसे ज़्यादा सोती हैं जब गहरी नींद में होती है। अगर आपके हस्बैंड बताएंगे कि आप लेफ्ट साइड ज़्यादा सोती हैं, पूरी रात में ओवरऑल 8 घंटे का स्लीपिंग टाइम है, इनमें से 5-6 घंटे आप लेफ्ट साइड रहती हैं, इसका मतलब है कि बच्चे की पोजीशन लेफ्ट है। और अगर आप राइट साइड में कंफर्टेबल महसूस करती हैं सोते हुए तो इसका मतलब है कि बच्चे की पोजीशन जो है वो राइट साइड है। I think इस वीडियो के अंदर सारे डाउट को मैंने क्लियर किया।
आप कैसे पता करेंगी वो चीज़ें भी मैंने आपको बताई। डेफिनेटली मुझे नीचे कमेंट करके बताइए कि आप किधर साइड भारीपन ज़्यादा महसूस करती हैं। Thanks for watching guys, मिलते हैं कल की नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.